हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का अपने चैनल T10 study पर। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग class 9th physics का अंतिम चैप्टर ध्वनि यानी कि साउंड से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस हैं सभी का डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले मैंने 5 चैप्टर ऑलरेडी कंप्लीट करा रखा है, वो सारा का सारा वीडियो आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, आप वहाँ से इस वीडियो लेक्चर को देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले यदि आप चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को SUBSCRIBE ज़रूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को अपने सभी फ्रेंड सर्किल और स्टडी ग्रुप्स में SHARE कर दीजिएगा ताकि सभी स्टूडेंट्स इसका लाभ ले पाएँ। ठीक है, इस वीडियो में मैंने जितने भी क्वेश्चंस बताए हैं, ठीक है, तकरीबन 50 प्लस क्वेश्चन हैं, ठीक है, इसको आप एक कॉपी में नोट करके याद कर लें, ठीक है, ताकि जो भी प्रश्न आएंगे ऑब्जेक्टिव टाइप्स आप उसको ईजिली कर पाएंगे। ठीक है, और आपको पता होगा मैक्सिमम कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में भी साइंस से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो इसके लिए भी ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए वीडियो लेक्चर स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। पहला क्वेश्चन कह रहा है कि ध्वनि कैसे उत्पन्न किया जा सकता है। ठीक है, तो देखिए ध्वनि जो होता है वह कंपन के द्वारा उत्पन्न किया जा सकता है। किसी भी चीज़ में जब तक वाइब्रेशन नहीं होगा, ठीक है, वाइब्रेशन नहीं होगा तब तक साउंड प्रोड्यूस नहीं होता है। ठीक है, अगला प्रश्न है ध्वनि का तारत्व किस पर निर्भर करता है? ध्वनि का तारत्व जो है वह आवृत्ति के ऊपर निर्भर करता है। ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है? अनुदैर्घ्य। ठीक है, अब यहाँ पर एक कॉन्सेप्ट आता है कि अनुदैर्घ्य तरंग आखिरकार होता क्या है, ध्यान से सुनिएगा। देखिए सबसे पहले बात कर लेते हैं, तरंग जो होता है वह दो प्रकार का होता है, एक होता है यांत्रिक तरंग, ठीक है, और दूसरा होता है अयांत्रिक तरंग। यांत्रिक तरंग जो होता है इसे ट्रैवल करने के लिए मीडियम की आवश्यकता होती है और अयांत्रिक तरंग को ट्रैवल करने के लिए मीडियम की आवश्यकता नहीं होती है। तो जो आपका अनुदैर्घ्य तरंग है यांत्रिक तरंग का ही उदाहरण है, क्योंकि यांत्रिक तरंग दो प्रकार के होते हैं, एक तो अनुदैर्घ्य हो जाएगा और एक हो जाएगा अनुप्रस्थ। ठीक है, तो अनुदैर्घ्य तरंग जो होता है उस तरंग को कहा जाता है जिसमें तरंग जो होता है जिस ओर ट्रेवल करता है उस के समानांतर उस मीडियम का कण अगर ट्रेवल करता है तो हम कहते हैं वह किस प्रकार का तरंग है, अनुदैर्घ्य तरंग। यानी कहने का मतलब कणों का जो मूवमेंट होता है वह वेव के मूवमेंट के अगर पैरेलल हो रहा हो, ठीक है, समानांतर हो रहा हो तो अनुदैर्घ्य तरंग कहेंगे। और यदि लंबवत हो रहा हो यानी कि वेव का डायरेक्शन इधर है, ठीक है, और, अ, उस मीडियम का जो मॉलिक्यूल्स है उसका डायरेक्शन इधर है, यानी कि 90 डिग्री का एंगल बना रहा है, लंबवत है, तो वह कहलाएगा अनुप्रस्थ तरंग। जैसे आपने गौर किया होगा यदि नदी में आप कोई पत्थर फेंकते हैं तो वह क्या होता है, इस तरीके का राउंडेड राउंडेड बनना स्टार्ट होता है। तो आप गौर करिएगा, पानी का जो सतह होता है उसको गौर से देखिएगा तो जो पानी का सतह होता है वह कुछ इस तरीके से मूव करता है। यानी कहने का मतलब है कि ये क्या होता है, ऊपर नीचे ऊपर नीचे होते रहता है, यानी तरंग का डायरेक्शन कुछ इस तरीके से होता है, लेकिन उस मीडियम का यानी कि पानी का जो मीडियम है, यानी पानी के जो मॉलिक्यूल्स हैं उसका जो ट्रेवल करने का डायरेक्शन क्या है, एक बार ऊपर है एक बार नीचे है, ठीक है। तो ये क्या कहलाएगा आपका अनुप्रस्थ तरंग। लेकिन अगर शांत जल है तो वह अनुदैर्घ्य तरंग का उदाहरण होगा, ठीक है, याद रखिएगा। तो ध्वनि तरंगों की प्रकृति कैसी होती है, अनुदैर्घ्य तरंग होती है, ठीक है। चलिए, किसके संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है? ध्वनि के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है। क्यों? क्योंकि यह अनुदैर्घ्य तरंग का उदाहरण है। अगला है, किस तरंग के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता होती है? मैंने तुरंत बताया, अनुदैर्घ्य तरंग। अब देखिए, किस तरंग के संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती? अनुप्रस्थ तरंग के स्थानांतरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती। अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है आपका लाइट यानी कि प्रकाश।
Hey there. Subscribe to my channel.
अब देखिए, चंद्रमा पर ध्वनि को क्यों नहीं सुना जा सकता?
And also press this bell icon.
देखिए, मैंने अभी तुरंत बताया कि अनुदैर्घ्य तरंग जो होता है उसके ट्रेवल करने के लिए मीडियम की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो मीडियम की आवश्यकता होती है, और अगर हम चंद्रमा की बात करें तो चंद्रमा पर किसी भी प्रकार का मीडियम नहीं होता है, वहाँ होता है वैक्यूम, ठीक है, यानी कि निर्वात। और ये भी कह सकते हैं निर्वात है मतलब वहाँ पर कोई वायुमंडल नहीं है, तो वायुमंडल नहीं होने के कारण चंद्रमा पर ध्वनि नहीं सुना जा सकता है। अगला प्रश्न है, अंतरिक्ष में जब विस्फोट होगा तो धरती पर उसका आवाज़ कब सुनाई देगा? कभी नहीं सुनाई देगा। क्यों? क्योंकि हम जानते हैं कि ध्वनि जो होता है, आवाज़ जो होता है, इसके संचरण के लिए मीडियम की आवश्यकता होती है, और अंतरिक्ष में मीडियम नहीं होता है, यानी वायुमंडल नहीं होता है, वैक्यूम होता है, जिसके कारण क्या होता है कि मॉलिक्यूल्स ट्रांसफ़र नहीं होगा, एक दूसरे से, एक जगह से दूसरे जगह तक नहीं जा पाएगा, जिसके कारण क्या होगा, हमें साउंड सुनाई नहीं देगा। अगला है, यदि तरंग संचरण के क्रम में माध्यम के कणों का कंपन तरंग संचरण की दिशा के समानांतर हो तो ऐसे तरंग को क्या कहा जाएगा? मैंने तुरंत बताया। देखिए, मान लीजिए कि तरंग संचरण का डायरेक्शन कुछ इस टाइप से है और इसी के समानांतर ही अगर कण का मूवमेंट हो रहा है, वही कह रहा है ना, यदि तरंग संचरण के क्रम में या तरंग संचरण का क्रम में माध्यम के कंपन तरंग के संचरण के दिशा के समानांतर हो कणों का कंपन, तो यह किस प्रकार का कहलाएगा तरंग? तो ये कहलाएगा अनुदैर्घ्य तरंग, ठीक है, क्या कहलाएगा? अनुदैर्घ्य। और यदि लंबवत हो जाएगा तो क्या कहलाएगा? अनुप्रस्थ। अगला है, माध्यम के कणों के कंपन तरंग संचरण की दिशा के लंबवत हो तो उस तरंग को क्या कहा जाता है? अनुप्रस्थ तरंग। याद रखिएगा, समानांतर जब भी बात आएगा तो अनुदैर्घ्य और लंबवत आएगा तो अनुप्रस्थ, ठीक है। और प्रकाश अनुप्रस्थ तरंग का उदाहरण है और ध्वनि अनुदैर्घ्य तरंग का उदाहरण है।
अब देखिए, क्या ध्वनि निर्वात में गमन कर सकती है? नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि यह अनुदैर्घ्य तरंग है। ठीक है, चलिए, क्या ध्वनि पर दाब का प्रभाव पड़ता है? जी नहीं, बिल्कुल नहीं पड़ता है, लेकिन ताप का जरूर पड़ता है। ठीक है, ताप का पड़ेगा, आर्द्रता का पड़ेगा। ठीक है, जब ताप और आर्द्रता बढ़ेगा तो ध्वनि का वेग बढ़ जाता है। ठीक है, लेकिन दाब का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। अब देखिए, अलग-अलग मीडियम में ध्वनि का जो चाल होता है वह अलग-अलग होता है। जैसे पूछ रहा है कि वायु में ध्वनि की चाल कितनी होती है, तो 332 मीटर प्रति सेकंड होती है। अगला है, ध्वनि की चाल किसमें अधिक होती है? इस्पात में। एक चीज़ और याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा जो साउंड ट्रेवल करेगा वो सॉलिड में करेगा। ठीक है, उससे कम किसमें करेगा? लिक्विड में पर करेगा, उससे कम गैस में करेगा। क्यों सॉलिड में सबसे ज़्यादा साउंड ट्रैवल क्यों करता है? क्योंकि सॉलिड के जो कण होते हैं वो काफ़ी क्लोज्ड पैक्ड होते हैं, काफ़ी नज़दीक होते हैं। ठीक है, काफ़ी नज़दीक होते हैं। जैसे अगर मैं बात करूँ कि ये सॉलिड है, ठीक है, तो इसमें जो कण होंगे वो काफ़ी क्लोज्ड पैक्ड होंगे। ठीक है, काफ़ी क्लोज्ड। वहीं अगर हम लिक्विड की बात करेंगे तो इसमें जो कण होंगे तो थोड़ा सा डिस्टेंस पर होंगे। ठीक है, लेकिन वहीं अगर हम गैस की बात करेंगे तो इसमें कण काफ़ी दूरी पर होते हैं। अब देखिए, यहाँ से अगर कोई भी मान लेते हैं कंपन उत्पन्न किया जाएगा तो ये मॉलिक्यूल्स एक दूसरे को जल्दी जल्दी टक्कर देंगे, जिसके कारण यहाँ पर साउंड प्रोड्यूस होगा तेज़, यहाँ पर थोड़ा धीमा होगा, यहाँ पर और धीमा होगा। इसलिए कहा जाता है कि जो सॉलिड होता है उसमें साउंड जो होता है वह काफ़ी तेज़ी से ट्रेवल करता है। तो वही चीज़ यहाँ पर कह रहा है, ध्वनि का चाल सबसे अधिक किसमें होगा?
Hey there. Subscribe to my channel.
सॉलिड में, उससे कम लिक्विड में और उससे कम गैस में।
And also press this bell icon.
ठीक है, लेकिन सबसे ज़्यादा इस्पात में होता है, इस्पात सॉलिड होता है। तरंग दैर्घ्य का ऐसे मात्रा क्या है? मीटर, और तरंग तरंग दैर्घ्य को लैम्डा से इंडिकेट किया जाता है, जिसे उल्टा वाई के जैसा लिखा जाता है। अगला है, प्रकाश किस प्रकार का तरंग है? मैंने अभी तुरंत बताया, अनुप्रस्थ तरंग होता है। ठीक है, चलिए, ध्वनि किस प्रकार का तरंग है? अनुदैर्घ्य तरंग, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। ध्वनि तरंगों का एक दोलन पूरा करने में लगे समय को क्या कहा जाता है? आवर्तकाल कहा जाता है। आगे है, ध्वनि को किसमें मापा जाता है? तो ध्वनि को मापा जाता है डेसिबल में। ठीक है, किसमें मापा जाता है? डेसिबल में। अगला है, ध्वनि की तीव्रता क्या है? हर्ट्ज जो होता है। एल्यूमिनियम में ध्वनि की चाल इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, 6420 मीटर पर सेकंड या 6420 मीटर पर सेकंड। उसके बाद है, लोहा में ध्वनि की चाल कितनी होती है? तो इक्यावन सौ तीस मीटर पर सेकंड होती है लोहा में ध्वनि की चाल। तेईसवां नंबर प्रश्न है, तरंग दैर्घ्य को किससे सूचित किया जाता है? तो तरंग दैर्घ्य को मैंने अभी तुरंत बताया, लैम्डा से सूचित किया जाता है, जिसे उल्टा वाई जैसा लिखा जाता है। ठीक है, तो और तरंग दैर्घ्य का ऐसा मात्रक यदि पूछ लेता है तो वो मीटर हो जाएगा। ऐसा मात्रक मीटर और सूचित किससे किया जाता है? लैम्डा से।
चलिए अगला है, आवृत्ति को किससे सूचित किया जाता है? तो आवृत्ति को न्यू से सूचित किया जाता है। न्यू कैसे लिखा जाता है? वी टाइप का लिखा जाता है, ठीक है, इस टाइप का न्यू लिखा जाता है। अगला है साउंड बॉक्स किसे कहा जाता है? तो जो हमारा जो गला होता है, गला में एक स्ट्रक्चर पाया जाता है जिसको लैरिंग्स कहा जाता है, और इसी लैरिंग्स के वजह से हम लोग बोल पाते हैं। तो ये हमारा क्या कहलाता है? साउंड बॉक्स कहलाता है। अब कहा जाता है सामान्य बातचीत में कितना डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होता है? तो जब हम लोग सामान्य बातचीत करते हैं तो कितना डेसिबल ध्वनि उत्पन्न होता है? चालीस से पचास हर्ट्ज, सॉरी डेसिबल, चालीस से पचास डेसिबल, ठीक है, यहाँ पर सही कर लीजिएगा। आगे है बीस हर्ट्ज से कम आवृत्ति की ध्वनि को क्या कहा जाता है? तो देखिए बीस हर्ट्ज से यदि कम आवृत्ति की ध्वनि है तो उसे कहा जाता है अवश्रव्य या अपश्रव्य ध्वनि। आगे है बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज तक की आवृत्ति को क्या कहा जाता है? ठीक है, तो इस ध्वनि को कहा जाता है श्रव्य ध्वनि, ठीक है, श्रव्य ध्वनि जिसे हम सुन सकते हैं। अगला प्रश्न है बीस हज़ार हर्ट्ज से अधिक की आवृत्ति की ध्वनि को क्या कहा जाता है? तो पराश्रव्य ध्वनि कहा जाता है। और मनुष्य किस आवृत्ति तक की ध्वनि को सुन सकता है? तो बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज तक की आवृत्ति की ध्वनि को सुन सकता है, जिसे कहा जाता है श्रव्य ध्वनि, ठीक है, किसे कहा जाता है? श्रव्य ध्वनि। यानी कहने का मतलब है कि मनुष्य बीस से बीस हज़ार हर्ट्ज के बीच का ही साउंड सुन सकता है, बीस हज़ार, बीस से ना तो कम सुन सकता है और ना ही बीस हज़ार हर्ट्ज से ज़्यादा के साउंड को सुन सकता है। अगला है ध्वनि का टकराकर वापस लौटने की घटना को क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है रिफ्लेक्शन ऑफ साउंड या फिर प्रतिध्वनि, ठीक है। आपने लाइट में पढ़ा होगा कि यदि कोई सरफेस है और इस पर यदि कोई लाइट आती है, ठीक है, तो टकराने के बाद फिर से उसी मीडियम में लौट जाती है, ठीक है। और इस पर यदि एक हम नॉर्मल खींच दें तो जितना एंगल इंसिडेंट एंगल बनता है उतना ही रिफ्लेक्टेड एंगल बनता है। साउंड में भी इसी तरीके से होता है। जैसे मान लीजिए कि ये आपतित ध्वनि है और ये परावर्तित ध्वनि है, ठीक है, तो यहाँ पर पूछा जाएगा आपतन कोण किसके बराबर होता है? परावर्तन कोण के। तो यही क्वेश्चन है, आपतन कोण किसके बराबर होता है? परावर्तन कोण के। और साउंड किसी भी वस्तु से टकरा कर जब वापस लौट आती है तो उसे क्या कहा जाता है? प्रतिध्वनि कहा जाता है। प्रतिध्वनि को सुनने के लिए ध्वनि स्रोत से श्रोता की दूरी कितनी होनी चाहिए? यानी अगर आप प्रतिध्वनि सुनना चाहते हैं तो जहाँ से साउंड प्रोड्यूस हो रहा है, ठीक है, वहाँ से सुनने वाले व्यक्ति की के बीच का डिस्टेंस कितना होना चाहिए? तो सत्रह मीटर होता है। कभी-कभी फीट में भी पूछ दिया जाता है, तो इसको आप कन्वर्ट कर लीजिएगा। आगे है प्रतिध्वनि सुनने के लिए डॉक्टर द्वारा किसका प्रयोग किया जाता है? स्टेथोस्कोप का, जिसको आम भाषा में अपने लोग क्या बोलते हैं? आला। आप गौर किया होइएगा, कान में लगा करके वो जो स्टेथोस्कोप होता है यानी आला होता है, सीने पर या फिर नर्व्स पर रख करके क्या किया जाता है, सुनने का प्रयास करा जाता है। अगला है चमगादड़ रात के अंधेरे में किसकी सहायता से शिकार कर पाता है? तो देखिए चमगादड़ जो होता है वह अल्ट्रासाउंड प्रोड्यूस करता है, ठीक है। अल्ट्रासाउंड यानी कि प्रतिध्वनि या पराश्रव्य ध्वनि को प्रोड्यूस करता है। जैसे कि मान लीजिए कि ये आपका चमगादड़ है, ठीक है, ये अल्ट्रासाउंड प्रोड्यूस करता है। अगर इसके सामने कोई चीज़ आता है तो अल्ट्रासाउंड इसे टकरा कर रिफ्लेक्ट होकर के आता है, जिससे चमगादड़ को पता चल जाता है कि आगे कोई चीज़ है, या तो पत्थर है या कोई शिकार है, इसको पता चल जाता है।
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
अगर मान लेते कोई पत्थर है तो ये यहाँ से मूव कर जाएगा, और अगर शिकार है तो इसको क्या कर जाएगा, चट कर जाएगा। तो वही अल्ट्रासाउंड के कारण ही क्या होता है, रात के अंधेरे में उड़ पाता है और शिकार कर पाता है, या फिर किसी भी वस्तु से टकराने से ये बच जाता है। तो वही है चमगादड़ रात के अंधेरे में किसकी सहायता से शिकार कर पाता है, तो प्रतिध्वनि यानी पराश्रव्य ध्वनि की सहायता से। आगे अल्ट्रासाउंड में किसका प्रयोग किया जाता है, तो अल्ट्रासाउंड में प्रतिध्वनि का प्रयोग किया जाता है। सोनार का पूर्ण रूप क्या होता है, तो साउंड नेविगेशन एंड रेजिंग। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार एग्जामिनेशन में पूछा गया है, साउंड नेविगेशन एंड रेजिंग। अब देखिए कान में कितनी हड्डियाँ होती हैं, तो कान में जो होती है वह टोटल तीन हड्डियाँ होती है, एक कान में, दोनों कान में मिला करके छः हड्डियाँ हो गई। तो हड्डियाँ कौन कौन सी होती है, एक होता है मुग्दरक, दूसरा निहाई, तीसरा वलयक, ठीक है। और ये जो वलयक है ये ह्यूमन बॉडी का सबसे स्मॉलेस्ट बोन है, सबसे स्मॉलेस्ट बोन, जिसको स्टीरप या स्टेप्स या स्टेपीज भी कहा जाता है, ठीक है। तो हमारे शरीर की सबसे लंबी हड्डी कौन सी है, तो फीमर, ठीक है, जिसको हम लोग उड़ू के नाम से जानते हैं। और ये कहाँ पाया जाता है, जांघ में पाया जाता है, याद रखिएगा। अगला है शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन है, स्टेप्स या स्टीरप, और बड़ी हड्डी कौन, ऊरू या फिर फीमर, जो कहाँ पाया जाता है, जांघ में। समुद्र की गहराई मापने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, फैदोमीटर का प्रयोग किया जाता है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आगे है समुद्र में छिपी हुई जहाज का पता लगाना, लगाने में किसका प्रयोग किया जाता है, तो उसके लिए सोनार का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। सोनार का फुल नेम क्या होता है, मैंने तुरंत बताया था, ठीक है, साउंड नेविगेशन एंड रेजिंग। अब देखिए स्टीरप हड्डी कहाँ पाई जाती है, तो मध्यकर्ण में पाई जाती है, ठीक है। मनुष्य के मस्तिष्क पर ध्वनि का प्रभाव कितना देर तक रहता है, यानी कोई व्यक्ति बोल रहा है तो उस साउंड का जो इफेक्ट होता है ये हमारे मस्तिष्क पर कितने देर तक रहता है, तो एक बट्टा पंद्रह सेकंड तक रहता है। ध्वनि के तीन लक्षण क्या है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ध्वनि का तीन लक्षण होता है तारत्व, प्रबलता और गुणता। अगला है ध्वनि का वह गुण जिससे ध्वनि का मोटा या पतला होना समझा जाता है उसे क्या कहते हैं, ठीक है। तो देखिए किसी भी व्यक्ति का जो साउंड होता है वह मोटा या पतला किसके कारण होता है, तारत्व के कारण, ठीक है। और तारत्व क्या है, ध्वनि का एक गुण है, ठीक है। अब देखिए अगला प्रश्न है, दो क्रमागत महत्तम यानी कि श्रृंग अथवा न्यूनतम स्थितियों के बीच की दूरी को क्या कहा जाता है, तरंग कहा जाता है। दूरी को के तरंग को क्या कहा जाता है, तरंग दैर्घ्य। जैसे देखिए ठीक है, यहाँ से कोई तरंग स्टार्ट हुआ इस तरीके से गया, ठीक है, तो यहाँ से इसका जो डायरेक्शन है ये ऊपर, ठीक है, तो यह हो गया महत्तम, तो इसको बोलते हैं श्रृंग, और यह हो गया न्यूनतम, ठीक है, जिसको बोलते हैं क्या, गर्त। तो यहाँ पर कह रहा है दो क्रमागत महत्तम, यानी दो क्रमागत महत्तम यानी कि यहाँ से लेकर के यहाँ तक का डिस्टेंस, या दो क्रमागत क्या गर्त न्यूनतम स्थिति, यानी कि यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस का जो तरंग होता है उसे क्या कहा जाएगा, तरंग दैर्घ्य कहा जाएगा। अगला है एकांक समय में तय की गई दोलन की कुल संख्या को क्या कहते हैं, आवृत्ति कहते हैं। एक दोलन पूरा करने में लगने वाले समय को क्या कहा जाता है, आवर्तकाल, ठीक है, यानी कि एक दोलन पूरा करने में जितना भी समय लगेगा उस समय को हम लोग क्या बोलेंगे, एक आवर्तकाल कहेंगे। अगला है वर्षा के समय बिजली की चमक तुरंत, जबकि मेघ गर्जन पहुंचने में अधिक समय लगता है। तो देखिए आपकी जानकारी के लिए बता दूं, जो साउंड होता है, है ना, इसका जो चाल होता है वह लाइट के चाल से कम होता है, ठीक है, लाइट का स्पीड काफ़ी अधिक होता है और साउंड का जो स्पीड होता है काफ़ी कम होता है, ठीक है। अगर हम लाइट के स्पीड की बात करें तो कितना होता है, तीन गुने दस पर पावर आठ मीटर प्रति सेकंड, यानी एक मीटर एक सेकंड में कितना मीटर जाएगा, तीन गुने दस पर पावर आठ मीटर, ठीक है। लेकिन वही अगर हम साउंड की बात करेंगे तो तीन सौ बत्तीस मीटर पर सेकंड जाता है मात्र। तो समझ सकते हैं कि साउंड का जो स्पीड होता है वह काफ़ी कम होता है और लाइट का स्पीड काफ़ी अधिक होता है। तो जब वर्षा होता है तो लाइट का स्पीड अधिक होने के कारण लाइट हमें पहले दिखाई देती है, यानी बिजली की चमक पहले दिखाई देती है और साउंड हमें बाद में सुनाई पड़ती है। तो क्या कहा गया, वर्षा के समय बिजली की चमक तुरंत जबकि मेघ गर्जन पहुंचने में अधिक समय लगता है। क्यों? क्योंकि प्रकाश तरंग की चाल ध्वनि तरंग से अधिक होती है। किसके बढ़ने से ध्वनि का चाल बढ़ जाता है? तो मैंने शुरू में ही बताया था, ताप और आर्द्रता बढ़ने से क्या होता है, ध्वनि का चाल बढ़ जाता है। तो ऐसे भी क्वेश्चन पूछ देगा कि निम्नलिखित में से किसका प्रभाव ध्वनि पर पड़ता है, तो ताप और आर्द्रता दोनों का पड़ता है। आगे लड़कियों की आवाज़ सुरीली या पतली क्यों होती है? देखिए आवाज़ सुरीली या पतली कब होगा, जब तारत्व अधिक होगा, ठीक है। तारत्व अधिक होने से आवृत्ति बढ़ेगी, ठीक है, और आवृत्ति बढ़ने से क्या होगा, आवाज़ सुरीली या पतली हो जाएगी। तो जो लड़कियों की आवाज़ सुरीली या पतली इसलिए होती है क्योंकि उसका जो साउंड होता है उसका तारत्व अधिक होता है, यानी कि तारत्व जितना अधिक होगा साउंड उतना पतला होगा, और तारत्व जितना कम होगा साउंड उतना अधिक क्या होगा, मोटा होगा। तो लड़कों में क्या होता है कि तार साउंड का जो तारत्व होता है वह कम होता है, जिसके वजह से इसका जो साउंड होता है काफ़ी मोटा और भारी होता है, लेकिन लड़कियों में इसका ठीक उल्टा। आगे है ध्वनि का वह गुण जिसके कारण यह कान को धीमी अथवा तेज सुनाई पड़ती है उसे क्या कहा जाता है? तो इसे कहा जाता है प्रबलता। ध्वनि जितना प्रबल होगा उतना तेज सुनाई देगा और जितना कम प्रबल होगा उतना धीमा सुनाई देगा, ठीक है। तो प्रबलता का मतलब क्या हो गया, तेज या कम सुनाई देना।
Hey there. Subscribe to my channel.
आगे है चमगादड़ कितनी आवृत्ति तक की ध्वनि उत्पन्न कर सकता है?
And also press this bell icon.
तो वह उत्पन्न कर सकता है सौ हज़ार हर्ट्ज। सौ हज़ार बोले तो एक लाख। अब देखिए अंतिम प्रश्न है, मनुष्य का श्रुति निर्बंध क्या है? एक बट्टा पंद्रह सेकंड। अब आपके मन में आता होगा कि श्रुति निर्बंध क्या होता है। श्रुति निर्बंध कहने का मतलब होता है कि कोई भी साउंड का इफेक्ट ब्रेन पर कितने टाइम तक रहता है, ठीक है। तो किसी भी साउंड का इफेक्ट हमारे ब्रेन पर जितने टाइम तक रहता है उसे कहा जाता है श्रुति निर्बंध। और कोई भी साउंड का इफेक्ट हमारे ब्रेन पर कितने टाइम तक रहता है? एक बट्टा पंद्रह सेकेंड तक, ठीक है। फिजिक्स नाइन्थ क्लास का जो भी चैप्टर है सारा का सारा कंप्लीट होता है, ठीक है। यदि वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्किल में इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी लोग इसका लाभ उठा पाएँ, ठीक है। मिलते हैं अगले वीडियो में मास्टर वीडियो लेकर के, ठीक है, जिसमें आपका फिजिक्स का टोटल चैप्टर एक ही वीडियो में आपको मिलेगा, ठीक है। धन्यवाद।
Hey there. SUBSCRIBE to my channel. And also press this bell icon.